Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.
नमस्कार, आप सबका स्वागत है। स्टेट बैंक ऑफ इंडिया की पूर्व चीफ Arundhati भट्टाचार्य की एक फोटो सोशल मीडिया पर वायरल हो रही है। इसमें मैं एयरपोर्ट के लाउंज में जमीन पर बिछे कारपेट पर सोई हुई नजर आ रही हैं। इस फोटो के साथ लोग सवाल पूछ रहे हैं कि कल तक करोड़ों की सैलरी लेने वाली आखिर क्यों फर्श पर सोने को मजबूर हुई हैं। बता दें कि Arundhati भट्टाचार्य देश के सबसे बड़े बैंक भारतीय स्टेट बैंक की सात साल तक चीफ रह चुकी हैं। इस पद पर पहुंचने वाली वो पहली महिला थी। इसके अलावा वो भारत की इकलौती ऐसी महिला हैं जिनका नाम फॉर्च्यून की लिस्ट में शामिल हो चुका है। असल में Arundhati भट्टाचार्य ब्रिटिश एयरवेज की फ्लाइट संख्या बी ए एक सौ अट्ठानवे से मुंबई से लंदन की यात्रा कर रही थीं। रास्ते में उनकी फ्लाइट में तकनीकी दिक्कत आ गई और प्लेन में सवार यात्रियों को अजरबैजान के बाकू एयरपोर्ट पर उतरना पड़ा। फ्लाइट के एक यात्री ने ट्विटर पर लिखा कि प्लेन में अचानक धुआं भरने से सभी यात्रियों को उतरना पड़ा है। फ्लाइट की तकनीकी गड़बड़ी को ठीक करने में पूरे उन्नीस घंटे लग गए और उसमें सवार सभी यात्रियों को एयरपोर्ट लाउंज पर उन्नीस घंटे तक बैठना पड़ा। उन्नीस घंटा एक लंबा समय था, इसलिए ज्यादातर यात्री एयरपोर्ट के लाउंज एरिया में लगे कारपेट पर सो गए। इनमें से Arundhati भट्टाचार्य भी थीं। एक अंग्रेजी अखबार से बात करते हुए Arundhati ने बताया, हमारा प्लेन लोकल टाइम के हिसाब से नौ बजे रात को लैंड हुआ और हम पूरी रात एयरपोर्ट के लाउंज में लगे एयरपोर्ट पर सोए। Arundhati के पिता स्व प्रद्युत कुमार मुखर्जी शुरुआती दौर में भिलाई स्टील में काम करते थे। बोकारो स्टील प्लांट की स्थापना के दौरान ही उन्नीस सौ पैंसठ छियासठ में स्व मुखर्जी का स्थानांतरण बोकारो हो गया। भिलाई में कक्षा पाँच तक शिक्षा ग्रहण करने के बाद कक्षा छह से ग्यारह तक की पढ़ाई संत जेवियर स्कूल बोकारो में हुई। इसके बाद Arundhati ने कोलकाता के लेडी ब्रबॉर्न कॉलेज से अंग्रेजी में स्नातक और जाधवपुर विश्वविद्यालय से एम ए की पढ़ाई की। उन्नीस सौ सतहत्तर में पढ़ाई के दौरान ही Arundhati ने बैंक डाकघर प्रोबेशनरी ऑफिसर की परीक्षा दी और पास कर गई। इनकी पहली पोस्टिंग कोलकाता के अलीपुर S B I branch में हुई थी। बाद में वे S B I में ही प्रबंध निदेशक और मुख्य वित्तीय अधिकारी के रूप में सेवा देते हुए अध्यक्ष पद पर कार्यरत हुई।